हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आप ही के अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% quality of free education kindergarten से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। अगर आप लोग cbse board से हैं तो आप लोगों के लिए तो Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल है ही, लेकिन अगर आप लोग हिंदी मीडियम से तो घबराने की क्या बात है, आप लोगों के लिए Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जहां पे आपको मिल जाता है भैया क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक वही क्वालिटी वाइज और वही फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में, with coverage UP board, Delhi board, Bihar board, Rajasthan board और आपका प्यारा प्यारा एमपी बोर्ड। इतना ही नहीं, यहां पे आपको मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन, जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो और बढ़िया बढ़िया नंबर भी लेके आ सकते हो। और अगर आप हमारे ई बुक्स या E-Notes अवेल करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दिया गया है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। तो थोड़ा जल्दी से आ जाइए, देख लेते क्या करना है। Class 10th mathematics coordinate geometry, जो कि हमारा चैप्टर नंबर सेवन है, आज इसमें हम बात करने वाले mid-point formula की। अब ये mid-point formula क्या होता है सर? तो देखो, आप लोगों ने इससे पहले सेक्शन फॉर्मूला तो बढ़िया तरीके से समझ लिया होगा ना। एक बार सारे फॉर्मूला का रिवीजन हो जाए क्या? हाँ सर, रिवीजन हो जाए तो आ जाओ भाई। सबसे पहले मैं समझाता हूं आपको डिस्टेंस फॉर्मूला। जो हमने डिस्टेंस फॉर्मूला पढ़ा था ना, उसको एक बार डिस्कस कर लेते हैं। ये डिस्टेंस फॉर्मूला क्या था? जब आपको दो कोऑर्डिनेट्स दे दिया जाए, है ना, जब आपको दो पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स दे दिए जाए, लेट से आपके पास अगर ये ए है और अगर ये आपके पास बी है, ए के कोऑर्डिनेट्स अगर आपके पास x1, y1 है और बी के कोऑर्डिनेट्स अगर आपके पास x2, y2 है, तो आपके पास ए बी की दूरी कितनी होगी? अगर आपको डिस्टेंस निकालना है बिटवीन ए बी, तो आपके पास डिस्टेंस कितना होगा? अंडर रूट में x2 minus x one का whole square plus y2 minus y one का होल स्क्वायर। हाँ ही है ना भैया, x2 minus x one का whole square plus y2 minus y one का होल स्क्वायर, ये होता है आपके पास डिस्टेंस फॉर्मूला। अगर आपको सेक्शन फॉर्मूला डिस्कस करना है मेरे साथ तो आ जाओ, आपको सेक्शन फॉर्मूला बता दिया जाता है। अब आपको मैं बताता हूं सेक्शन फॉर्मूला क्या, सेक्शन फॉर्मूला। अब ये सेक्शन फॉर्मूला क्या होता है? सेक्शन फॉर्मूला आपको बोलता है कि अगर आपके पास ए और बी एक लाइन सेगमेंट है, ठीक है, और इसके पॉइंट होंगे भाई x1, y1 और x2, y2, और इसको एक पॉइंट P, इसको एक पॉइंट P जो कि है x comma y divide कर रहा है in the ratio m one is to m two. किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है? M one is to m two में। तो अगर आपको P के कोऑर्डिनेट्स निकालने, देखो एक लाइन सेगमेंट होगी AB, उसके कोऑर्डिनेट्स होंगे x one y one x two y two, और एक पॉइंट होगा P जो लाइन सेगमेंट को डिवाइड कर रहा होगा इन द रेशियो m1 और m2। तो P के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे? तो कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट P क्या होंगे? देखो अगर आप P में x की बात करोगे, अगर आप P में x की बात करोगे इसकी, तो वो हो जाएगा m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2 upon m1 plus m2। और अगर आप y के बारे में बात करोगे, है ना, y की, तो y हो जाएगा m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus m2। Simple है। आपको अगर ये x निकालना है तो formula m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2, और अगर आपको ये y निकालना है तो m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus m2। Simple सी बात, ठीक है। इसके बाद अब जो फॉर्मूला आता है उसका नाम है mid-point formula. क्या नाम है? Mid-point formula. ये हो गया ना। हम्म। अब जो फॉर्मूला आता है उसका नाम है mid-point formula. तो mid-point formula क्या बोलता है? mid-point formula आपको बोलता है भाई कि आपकी ये कहां से आता है? ये आता है सेक्शन फॉर्मूले से ही। देखो सेक्शन फॉर्मूले से ही आता है, मैं बताता हूं कैसे। आपके पास अगर एक पॉइंट है, इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे एक्स वन वाई वन, ठीक है, और अगर बी एक पॉइंट है, है ना, इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे x two comma y two, ठीक है। तो अब आपके पास P एक पॉइंट है, अब आपके पास P एक पॉइंट है जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं x comma y। तो अब आपके पास ये x comma y क्या होगा, है ना। तो आप लोग सीधा सिंपल ये बोल देते हो कि भैया x होगा x1 plus x two upon two और y हो जाएगा y1 plus y two upon two. ये mid-point formula है। लेकिन मैं तो पूछता हूं कि ये होता कैसे, मैं तो पूछता हूं कि ये आता कहां से। तो अब बात को एक बहुत ज्यादा अच्छे से और ध्यान से समझो। आपको mid-point formula मिलता कैसे? सेक्शन फॉर्मूला से ही मिलता है। समझो आपके पास ये जो P है ना, ये एक मिड पॉइंट है ऑफ लाइन सेगमेंट AB। क्या बोल रहा हूं मैं? अगर आपके पास, अगर आपके पास P जो है वो मिड पॉइंट है ऑफ लाइन सेगमेंट AB, मतलब कि भैया वो डिवाइड कर रहा होगा उस लाइन सेगमेंट को सेम पार्ट में। समझो समझो समझो, अगर पॉइंट P जो कि x comma y है, है ना, is the mid point of line segment A B, तो क्या होगा? तो भैया सिंपल सा, सिंपल सा कुछ भी नहीं होगा, बस इतना होगा कि जितना पार्ट ये होगा उतना पार्ट ये होगा। भैया जी ये जितना पार्ट ये उतना पार्ट, हाँ या ना? हाँ। अगर इतने पार्ट को मैं टू बोल रहा हूं तो इतना पार्ट भी टू होगा, इतना पार्ट थ्री है मतलब इतना पार्ट भी थ्री है। लेट से अगर इतने पार्ट को मैं वन बोल रहा हूं तो इतना पार्ट भी मेरा क्या होगा, वन होगा। होगा कि नहीं होगा यार? होगा। तो उस हिसाब से ये एम वन और ये एम टू, हाँ या ना? हाँ। उस हिसाब से एम वन आपको मिल गया वन और एम टू आपको मिल गया वो भी वन, ठीक है। तो अगर आपको ये एक्स निकालना है, ठीक है, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, M one X two plus M two X one upon M one plus M two, ठीक है। अब ये एक्स निकालने के लिए एम वन आपके पास कितना है, वन, एक्स टू आपके पास कितना है सर, एक्स टू तो एक्स टू ही है, एक्स टू तो एक्स टू ही है, और एम टू आपके पास कितना है, वन, और एक्स वन तो एक्स वन ही है, upon M one plus M two, one और वन टू, ठीक है। तो एक्स कितना आ जाएगा आपके पास, X one plus X two, X one plus X two upon two. Sir X two plus X one लिखो ना, मैंने बोला भाई थ्री प्लस टू लिखो चाहे टू प्लस थ्री लिखो, होना तो फाइव ही है। तो X one plus X two upon two ये हो गया किसका, एक्स के लिए। और वाई के लिए, अब वाई के लिए क्या होगा, वाई के लिए भी सेम फॉर्मूला, हम लोग सेक्शन फॉर्मूला का यूज करेंगे, M one Y two plus M two Y one upon, upon M one plus M two. तो आपके पास ये वाई कितना हो जाएगा, देखो एम वन तो आपके पास वन है और वाई टू आपके पास वाई टू ही है, ठीक है, और एम टू आपके पास वन है और वाई वन आपके पास वाई वन ही है, upon M one plus M two कितना, वन प्लस वन मतलब कितना टू। <clears throat> तो आपके पास y कितना हो जाएगा, y one plus Y two upon two. Simple है कि नहीं है, जल्दी बता दो, सिंपल है, है ना, बढ़िया तरीके से समझ में आ गया। तो बस एक फॉर्मूला तो आपके पास ये हो गया कि आपके पास अगर कोई भी पॉइंट, <clears throat> ये बात आपको I hope आपको आ गई होगी बढ़िया तरीके से, तो x निकालने का फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया और मैंने आपको y निकालने का भी फॉर्मूला बता दिया। तो ये x और y आपके बड़ी आसानी से निकल जाएंगे, लेकिन सिर्फ तभी जब आपका ये जो पॉइंट P है ये लाइन सेगमेंट AB का मिड पॉइंट होगा तब। ये जो पॉइंट P है ये लाइन सेगमेंट AP का अगर मिड पॉइंट हुआ तो आपके पास जितना ये रेशियो होगा उतना ही ये रेशियो होगा, क्योंकि तोड़ेगा ये जो पॉइंट ना, जो लाइन सेगमेंट इस पॉइंट को तोड़ेगा ना, जो ये पॉइंट लाइन सेगमेंट को तोड़ेगा ना, वो इक्वल रेशियो में तोड़ेगा। तो आपके पास x और y आपके पास यही आएंगे, ठीक है। तो बस इतनी बात आ गई। अगर पॉइंट P इतना इतना है लाइन सेगमेंट AB का मिड पॉइंट है तो x उतना होगा और y उतना होगा। इसको भैया दिल में छाप लो, इसको दिल में छाप लो। मैंने तो निकाल के बताया है आपको with the help of section formula. हमने यहां पर सेक्शन फॉर्मूला की मदद लेके निकाला है। समझ गए बात को? क्या अब हम इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस को कर सकते हैं? आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, कर सकते हैं। अब यहां पर एक क्वेश्चन लिखो, KTQ, find the coordinates of P अगर P is the mid point of line segment joining the points joining the points A minus two comma six और B three comma eight। ठीक है, आपको क्या करना है यहां पर, आपको सिंपल सी बात बोल दी उसने कि आपको कोऑर्डिनेट निकालने पॉइंट P के। अगर P mid point है किसका, लाइन सेगमेंट AB का, जो ज्वाइन करने पर होगा, ज्वाइनिंग द पॉइंट दिस और दिस। अब इसका सोल्यूशन करके देखते हैं, आ जाओ। सिंपल सी बात, नो बकवास। आपको एक लाइन सेगमेंट बनानी है, बनाई आपने एक लाइन सेगमेंट जिसमें आपके पास ये क्या हो गया, ये हो गया A और ये हो गया आपके पास B। A कितना है आपके पास माइनस टू कॉमा सिक्स और B कितना है आपके पास थ्री कॉमा एट। और P क्या है, P mid point है लाइन सेगमेंट AB का। P क्या है, P mid point है लाइन सेगमेंट AB का, जो कि है x कॉमा y। हम लोग बोल रहे हैं कि P x कॉमा y है और वो क्या है, मिड पॉइंट है लाइन सेगमेंट AB का। तो आपके पास सीधा सिंपल ये फॉर्मूला लगाना है। X अगर आपको निकालना है तो x1 plus x two upon two, y अगर आपको निकालना है तो y1 plus y two upon two. Simple सी बात है। तो अब आपके पास x1 y1 तो ये है, x1 y1 तो ये है, x2 y2 तो ये है, और मेन वाला x और y ये है। तो आपको सिंपल सा लिखना है, अगर P is the mid point of line segment AB, then by mid-point formula, then by mid-point formula क्या हो जाएगा आपके पास? अगर आपको x निकालना है तो आपके पास x1 plus x2 upon two formula होता है, x1 plus x2 upon two. ये हम क्या कर रहे हैं, ये कोऑर्डिनेट्स निकल रहे हैं किसके, पॉइंट P के, किसके, किसके, पॉइंट P के। तो कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट P, ठीक है, ठीक है। और फॉर्मूला कौन सा लग रहा है, mid-point formula. तो x के लिए आपके पास x1 कितना है, माइनस का 2 प्लस x2 कितना है, 3 अपॉन टू, मतलब x कितना आ गया, वन बाई टू। सिंपल है, बहुत ही ज्यादा सिंपल ना, बहुत ही ज्यादा सिंपल सर। अब अगर आपको y निकालना है, अगर आपको y निकालना है तो फॉर्मूला क्या होता है, y1 plus y two upon two, ठीक है ना। तो y निकालने के लिए y1 6 और y2 8, 6 प्लस एट अपॉन टू मतलब कितना, फोर्टीन बाई टू, भैया फोर्टीन बाई टू हो जाएगा ना, ठीक है। तो मतलब कितना, सेवन, तो y कितना हो गया, y हो गया आपके पास सेवन, y कितना हो जाएगा, सेवन। तो कोऑर्डिनेट्स पॉइंट P के कितने आ गए, one by two comma seven. Simple है, एक बार जल्दी से देख लो। तो ये KTQ आपका हो गया खत्म, ये KTQ आपका हो गया बढ़िया तरीके से खत्म हो गया, स्क्रीनशॉट ले लिया। चलो आगे बढ़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं भाई। अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस को करेंगे, वैसे ही क्वेश्चंस होते हैं और बढ़िया तरीके से आप ऐसे क्वेश्चंस को भी कर सकते हो। अब ये जो क्वेश्चन है ये क्या है वो सुनो। आपके पास क्वेश्चन क्या है, प्रूव दैट द पॉइंट्स, एक तो ये, एक ये, एक ये और एक ये, are the vertices of a parallelogram, is it a rectangle. अब आपके पास अगर ये वर्टाइसेस है पैरेललोग्राम की, तो पैरेललोग्राम की एक खासियत होती है क्या, कि पैरेललोग्राम के डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं ईच अदर। बाइसेक्ट का क्या मतलब है कि उनके कोऑर्डिनेट्स ऑफ मिड पॉइंट अगर हम लोग फाइंड करेंगे तो वो दोनों इक्वल होंगे। समझो बात को, बात को समझो। हम लोग यहां पर क्या करेंगे, हम लोग यहां पर एक पैरेललोग्राम बनाएंगे। क्या बनाएंगे, पैरेललोग्राम, ठीक है ना। एक मस्त सा पैरेललोग्राम बनाओ भैया, ठीक है, ठीक है। लेट से इसका नाम है A B C D. A कितना है? Minus two minus one one zero, minus two minus one one zero four three one two one two. ठीक है, तो आप एक बात को समझ के चलना कि जब आप इसके डायगोनल्स बनाओगे, जब आप इसके डायगोनल्स बनाओगे ना, तो इनके डायगोनल्स बाइसेक्ट करेंगे एक दूसरे को। ठीक है, इनके डायगोनल्स क्या करेंगे? बाइसेक्ट करेंगे एक दूसरे को सेम मिड पॉइंट पर। तो आपको सिंपली लिखना क्या है यहां पर, आपको सिंपल से यहां पर ज्यादा कुछ नहीं लिखना भाई, ज्यादा बिल्कुल कुछ नहीं लिखना, आपको सिर्फ और सिर्फ इतना लिखना है कि let A B C D respectively, है ना, given point, then the coordinates of mid point of AC. आपको मिड पॉइंट निकालना है एसी का और मिड पॉइंट निकालना है आपको किसका, बीडी का। निकालो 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 जल्दी। आपको ये बात पता ही होगी कि diagonals of a parallelogram bisects each other, ये बात पता है कि नहीं पता? जो डायगोनल्स होते हैं, जो डायगोनल्स होते हैं पैरेललोग्राम के, वो बाइसेक्ट्स करते हैं एक दूसरे को, हाँ या ना? ठीक है, तो आपको सिंपल से यहां पर इतना ही लिखना है, since diagonals of a parallelogram bisects each other, bisect each other. ठीक है, तो अगर अब आपके पास एसी है, समझना ऐसे आपके पास एसी है, एसी का मिड पॉइंट निकालो, ठीक है, और बीडी का मिड पॉइंट निकालो, बीडी आपके पास ऐसे है, बीडी का मिड पॉइंट निकालो, दोनों एक ही मिड पॉइंट ओ पर है, मतलब दोनों के जो मिड पॉइंट्स आएंगे ना, coordinates of mid point of AC is equals to coordinates of mid point of BD, ये होगा हमेशा। और अगर ऐसा हो गया तो आपको बोल देना है भैया कि एबीसीडी आपके पास एक पैरेललोग्राम है। ये पैरेललोग्राम बढ़िया लग रहा है कि नहीं लग रहा, वो बताओ भाई। थोड़ा सा लग रहा होगा कि ये क्वाड्रिलेटरल है, पर ये पैरेललोग्राम है, पर ये पैरेललोग्राम है, ध्यान रखना। ठीक है, आपको यहां पर क्या लिखना है, coordinates of mid point of AC is equals to coordinates of Mid point of BD. तो अब सिंपल सा आपको क्या करना है, अब आपको एसी के मिड पॉइंट फाइंड करने हैं, है ना। एसी के मिड पॉइंट कैसे फाइंड होंगे समझो, एसी के, एसी का ये जो मिड पॉइंट है ये कैसे फाइंड होगा, जब आपके पास ये x1 y1 होगा और ये जब आपके पास x2 y2 होगा। तो फॉर्मूला सिंपल सा आपको मालूम है क्या, x1 plus x2 upon two और y निकालने के लिए y1 plus y2 upon two. भैया समझ रहे हो ना बात को। तो minus two plus four, minus two plus four upon two और y निकालने के लिए minus one plus three upon two, minus one plus three upon two, ठीक है। और ये बराबर हो जाएगा, बराबर हो जाएगा किसके, ये बराबर हो जाएगा बीडी के डायगोनल के मिड पॉइंट के। Coordinates of mid point of BD अब निकालो, तो अब आपके पास क्या हो जाएगा, अब आपके पास ये x1 y1, ये x2 y2 नहीं होंगे, अब आपके पास ये x1 y1, ये x1 y1 और ये x2 y2 होंगे। समझ गए? समझ गए सर। तो coordinates of mid point of BD के लिए x1 plus x2 upon two मतलब 1 प्लस वन अपॉन टू और y1 plus y2 upon two मतलब 0 प्लस टू अपॉन टू। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो भाई, इतना आगे सॉल्व करो। ले लिया स्क्रीनशॉट, आगे सॉल्व किया गया? हाँ सर, आगे सॉल्व करने की कोशिश तो करी। तो अब आ जाओ भैया, मैं बता देता हूं। तो आपके पास ये हो जाएगा टू बाई टू और ये कॉमा कितना, टू बाई टू। अच्छा, यहां पर अगर हम लोग बात करें तो टू बाई टू और यहां पर टू बाई टू, तो आपके पास कितना हो गया वन कॉमा वन बराबर वन कॉमा वन। अरे ये क्या हुआ, ये तो कोऑर्डिनेट जब हमने एसी के निकाले मिड पॉइंट के, तो वो तो coordinates of mid point of BD के बराबर आ गए, और वो आने ही तो थे। अगर ये दोनों बराबर आएंगे इसका मतलब डायगोनल्स एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहे हैं, और इसका साफ साफ ये मतलब हो गया भैया कि आपके पास एबीसीडी एक पैरेललोग्राम है। क्यों? क्योंकि डायगोनल्स तभी बाइसेक्ट करते हैं जब आपके क्या होंगे, मिड पॉइंट इसके बराबर होंगे। ठीक है, तो आपको यहां पर क्या लिखना है, hence ABCD is a parallelogram, parallelogram. ठीक है, अब वो पूछ रहा है भैया क्या ये एक रेक्टेंगल है। अब आप जरा मुझे एक बात बताओ, अगर ये एक रेक्टेंगल हुआ तो इसके डायगोनल सेम होंगे या फिर अलग-अलग होंगे? अब थोड़ा दिमाग लगाओ, देखो अगर ये एक रेक्टेंगल हुआ तो इसके डायगोनल्स इक्वल आने चाहिए लेंथ में, है ना। अगर लिख देता हूं, अगर ABCD is a rectangle, then then both the diagonals are of equal length. क्या बोला मैंने? अगर ABCD एक रेक्टेंगल है तो उनके दोनों डायगोनल्स की जो लेंथ है वो इक्वल होनी चाहिए। Then both the diagonals are of equal length. तो अब आपको AC और BD की लेंथ फाइंड करनी है। सुनना ध्यान से, आपको AC और BD की लेंथ फाइंड करनी है भाई। अब लेंथ फाइंड करने के लिए क्या करना पड़ेगा? अब आपको अगर लेंथ फाइंड करनी है मतलब ये फाइंड करना, और अगर ये फाइंड करना मतलब आपको डिस्टेंस फॉर्मूला की सहायता लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो अब आपको डिस्टेंस निकालना पड़ेगा किसका? एसी का। तो एसी का डिस्टेंस के लिए अब आप डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करोगे, तो लिख भी देना ऊपर, ऊपर आप लिख भी देना by using distance formula, by using distance formula. Distance formula के हिसाब से अगर आप एसी को फाइंड करोगे तो आपके पास ये बात तो पक्का है कि ये x1 y1 और ये x2 y2, हाँ या ना? हाँ सर। तो अब आपके पास फॉर्मूला क्या हो जाएगा? x2 minus x1 का होल स्क्वायर, 4 प्लस टू का होल स्क्वायर, और y2 minus y1 का होल स्क्वायर मतलब माइनस थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर। क्या हो जाएगा भैया? थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर। तो अब आपके पास अगर एसी हम लोग देखें तो एसी कितना आएगा? 4 और 2 हो जाएगा 6, 6 और 6 हो जाएगा 36, प्लस आपके पास ये कितना हो जाएगा? 4 का स्क्वायर 16, ठीक है। कितना हो गया? 6 का स्क्वायर 36 और 4 का स्क्वायर 16, तो ये आपके पास हो जाएगा अंडर रूट में 52। कितना हो जाएगा? अंडर रूट में 52। अब आप बीडी को फाइंड करोगे ऐसे ही, अब आप किसको फाइंड करोगे? बीडी को फाइंड करोगे। तो बीडी अब आपके पास क्या हो जाएगा? ये रहा बीडी। तो बीडी में अब आपके पास क्या करोगे? x2 minus x one का होल स्क्वायर। आप किसी को भी x1 किसी को भी देखो, अब आपके पास x1 y1 x2 y2 देना पड़ेगा, ठीक है। तो अब आप x1 y1 x2 y2 दे देना। मैं b से d की तरफ शुरू कर रहा हूं, तो x1 y1 ये रहेगा मेरा इस बार का x1 y1, ये रहेगा इस बार का x1 y1 और ये रहेगा x2 y2। मैं इसको रब नहीं कर पाऊंगा। तो x2 minus x one का whole square, 1 minus 1 का whole square plus 2 minus 0 का होल स्क्वायर।
तो one minus one zero, zero का स्क्वायर जीरो और टू का स्क्वायर फोर, फोर मतलब अब आपके पास कितना बचा टू, सिंपल ना। तो अब आप ये चीज तो खुद ही देख पा रहे हो कि देयरफॉर जो एसी डायगोनल था वो बीडी डायगोनल के बराबर नहीं आया, और वो आना था क्योंकि एबीसीडी अगर एक रेक्टेंगल है तो जो दोनों डायगोनल्स की लेंथ है वो इक्वल होनी चाहिए, पर यहां पर तो दोनों डायगोनल्स की लेंथ इक्वल ही नहीं है। Hence ABCD is not a rectangle. तो एबीसीडी आपके पास एक रेक्टेंगल नहीं है। ये बात आपको आ गई समझ में? ये बात आपको आ गई समझ में कि नहीं आई? पक्का है ना, क्लियर है पक्का? बढ़िया तरीके से आगे बढ़ सकते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये चीज हो गई सर प्रूफ। अब जरा आप लोग ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो, जल्दी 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 ट्राई करो भाई। चलो अब ये वाला क्वेश्चन करते हैं भाई। अब ये वाला क्वेश्चन आपको क्या बोल रहा है? बोल रहा है प्रूफ that ये वाला, ये वाला, ये वाला और ये वाला are the vertices of a rhombus. तो वो पूछ रहा है भैया क्या ये एक स्क्वायर है? तो अगर आपको इसको एक रोम्बस प्रूफ करना है, समझना बहुत ज्यादा ध्यान से समझना, अगर आपको इसको एक रोम्बस प्रूफ करना है कि ये रोम्बस के वर्टाइसेस हैं, तो आप पहली चीज तो एडजेसेंट साइड क्या आप कर दो, बराबर कर दो। अच्छा, what about the diagonals, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि अगर मेरे को रोम्बस प्रूफ करना है तो मुझे डायगोनल्स का क्या बताना पड़ेगा, इक्वल है या फिर नहीं इक्वल है। आप अभी मेरे को लाइव चैट में बताओ, क्योंकि जरूरत तो डायगोनल्स की भी पड़ेगी यहां पर। मैं जब तक फिगर बनाता हूं इसका, ये रहा ए, ये रहा बी, ये रहा सी और ये रहा मेरे पास डी। ए है मेरे पास फोर कॉमा माइनस वन, बी है सिक्स कॉमा जीरो, सी है सेवन कॉमा टू, डी है फाइव कॉमा वन। ठीक है, अच्छा अब मुझे ये प्रूफ करना है कि ये मेरा रोम्बस के वर्टाइसेस है। आ जाओ मैं प्रूफ करने की कोशिश कर लेता हूं। सबसे पहले तो मैंने क्या बोला कि मुझे कैसे ना कैसे करके ये प्रूफ करना होगा कि एडजेसेंट साइड्स इक्वल है, मतलब मुझे ए बी और ए डी का डिस्टेंस निकालना होगा। तो मतलब मेरे को तो डिस्टेंस फॉर्मूला की मदद लेनी पड़ी बाय यूजिंग डिस्टेंस फॉर्मूला। अब डिस्टेंस फॉर्मूला में अगर पहले मैं ए बी के लिए लगा रहा हूं तो लेट से मैं इसको एक्स वन वाई वन बोल रहा हूं, इसको मैं एक्स टू वाई टू बोल रहा हूं।
है ना। ए बी के बीच में मैं क्या निकाल रहा हूं, अगर दूरी निकाल रहा हूं तो, तो under root of x two minus x one का होल स्क्वायर मतलब सिक्स माइनस फोर का whole square plus zero plus one का होल स्क्वायर, जीरो प्लस वन का होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा आपके पास six minus four two, two का स्क्वायर हो जाएगा फोर और ये हो जाएगा वन का स्क्वायर वन, तो ये हो जाएगा रूट ऑफ फाइव, है ना। ठीक है, अब आप निकालो एडी। एडी अब आपके पास कितना आ जाएगा वो समझो, ये हो जाएगा एक्स टू वाई टू, तो x two minus x one का होल स्क्वायर मतलब फाइव माइनस फोर का whole square plus one plus one का होल स्क्वायर, तो ये हो जाएगा वन का स्क्वायर मतलब वन, और यहां पर हो जाएगा टू का स्क्वायर फोर, तो ये अल्टीमेटली हो जाएगा रूट फाइव। एडजेसेंट साइड तो बिल्कुल बराबर निकली, देयरफॉर आप लिख देना कि जो ए बी है भैया वो तो बिल्कुल ए डी के बराबर है। तो आप क्या बोल दोगे, तो आप बोल दोगे कि ए बी सी डी तो पक्का एक रोम्बस है, है ना। Point, the given point are the vertices of a rhombus, तो क्या बोल दोगे, so the given points are the vertices of a rhombus, of a rhombus. लेकिन आपको नहीं लगता कि अभी ये लिखना ठीक नहीं है? क्यों? क्योंकि अभी ये तो एक स्क्वायर भी हो सकता है यार, ये तो एक स्क्वायर भी हो सकता है। तो अभी अपने को मेनली निकालना पड़ेगा डायगोनल्स। तो डायगोनल्स निकालने पर हमें पता चल जाएगा कि ए बी सी डी एक स्क्वायर है या नहीं, है ना, इससे ये भी पता चल जाएगा। अब समझो, अगर आपके डायगोनल्स कौन कौन से हैं, ए सी और बी डी, अगर आपके डायगोनल्स बराबर आ गए तो ये एक स्क्वायर है, और अगर डायगोनल्स बराबर नहीं आए, समझना, पहले इसका स्क्रीनशॉट लो भाई, पहले इसका स्क्रीनशॉट लो। अगर डायगोनल्स बराबर आ गए तो ये एक स्क्वायर है, और अगर डायगोनल्स बराबर नहीं आए, अगर डायगोनल्स बराबर नहीं आए तो ये एक रोम्बस है। आसान बात है ना, आसान बात, बहुत ज्यादा आसान बात है, ठीक है। तो ये बात हो गई सर, मतलब हमारा मोटिव डायगोनल्स निकालना है। हमारा मोटिव क्या है भैया, डायगोनल्स निकालना है सर जी, डायगोनल्स निकालेंगे। तो डायगोनल्स निकालो एसी। अब एसी में x1 y1 अगर आप इसको बोल रहे हो तो मैं बोल रहा हूं कि मेरे x2 y2 ये रहे, है ना। तो डिस्टेंस फॉर्मूला, फिर से डिस्टेंस फॉर्मूला, डायगोनल एसी बराबर under root of x2 minus x one का whole square, seven minus four का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, टू प्लस वन का होल स्क्वायर।
तो ये हो जाएगा आपके पास कितना, सेवन माइनस फोर कितना हो जाएगा थ्री, थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा nine, plus two plus one कितना हो जाएगा थ्री, थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन। तो अब ये कितना हो जाएगा थ्री रूट टू हो जाएगा, कितना हो जाएगा ये हो जाएगा थ्री रूट टू, ठीक है। अब आप निकालोगे डायगोनल बीडी के क्या क्या क्या, अब आप निकालोगे डायगोनल बीडी और देखते हैं कि डायगोनल्स बराबर आते हैं कि नहीं आते। ये बीडी, ठीक है, इस बीडी में अगर आप एक्स वन वाई वन इसको दे रहे हो तो ये हो जाएगा आपके पास एक्स टू वाई टू, ठीक है। अब आप निकालो बीडी का, तो x two minus x one का होल स्क्वायर मतलब सिक्स माइनस फाइव का whole square plus zero minus one का होल स्क्वायर। तो अब आपके पास कितना हो जाएगा, अब आपके पास हो जाएगा वन का स्क्वायर वन और वन का स्क्वायर वन, तो वन और वन तो कितना हो जाएगा भैया रूट टू हो जाएगा। अच्छा, अब आपके पास दोनों डायगोनल्स बराबर नहीं है, therefore AC is not equals to BD. तो इससे ये बात पता चल गई कि हेंस ए बी सी डी एक स्क्वायर तो नहीं है, is not a square. ये बात तो पक्का है कि ए बी सी डी एक स्क्वायर तो नहीं है भैया। एक स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, एक स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया क्या? पक्का आगे बढ़ सकते हैं, समझ में आ रही है बात बढ़िया तरीके से? चलो बहुत बढ़िया। अब आपको एक बात और बोलिए, आपको ये वाला क्वेश्चन दिया थर्ड वाला, पहले खुद से पढ़ो आराम से, फिर मैं पढ़ाऊंगा। फिर पढ़ लिया पक्का बढ़िया तरीके से? चलो अब मैं पढ़ाता हूं आपको। क्वेश्चन नंबर थर्ड बोल रहा है the three vertices of a parallelogram, आपके पास तीन वर्टाइसेस है एक पैरेललोग्राम की, टेकन इन ऑर्डर है ना, आर इतना इतना और इतना, तीन वर्टाइसेस हो गई, बात खत्म हो गई respectively. Find the coordinate of the fourth vertex, आपको चौथे वर्टेक्स के क्या निकालने हैं भैया जी, चौथे वर्टेक्स के आपको कोऑर्डिनेट्स फाइंड करने। एक मस्त सा फिगर बना दूं क्या यहां पर, बना दूं बना दूं बना दूं, चलो आओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, एक मस्त सा फिगर बनाते हैं है ना, ठीक है, जिसमें ये रहा ए बी सी और डी। अच्छा, ए कितना है minus one comma zero, B कितना है थ्री कॉमा वन, सी कितना है टू कॉमा टू और डी तो हमारे पास है ही नहीं। लेट से x comma y, let से एक्स कॉमा वाई, ठीक है। अच्छा, अब एक मुझे जरा एक बात बताओ, मुझे जरा एक बात समझाओ आप कि आप खुद ऐसा सोच के देखो, आपके पास ये कौन सा केस है, एक पैरेललोग्राम का केस है। अच्छा, जहां तक मुझे पता है और आपको पता है, diagonals of a parallelogram bisect each other, ठीक है, बाइसेक्ट कर रहे हैं मतलब जो उनके मिड पॉइंट्स होंगे, मतलब दोनों डायगोनल्स के जो मिड पॉइंट होंगे वो तो बराबर होंगे यार। अच्छा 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 अच्छा, बहुत शानदार, तो अब आपको एक बात बतानी है, समझना सुनना बड़े आराम से। आपको सबसे पहले तो लिखना है कि three vertices of a parallelogram are this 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 taken in order, और we have to find the fourth vertex, ठीक है। तो आपके पास ये पता है diagonals, since diagonals of a parallelogram bisects each other, क्या करते हैं वो लोग, बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को। अगर वो लोग बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को, मतलब कि जब मैं अगर एसी फाइंड करूंगा, है ना, थोड़ी लाइन टेढ़ी खिंच रही है उसको कंसिडर कर लो यार आप लोग। अगर मैं एसी फाइंड करूंगा और अगर मैं बीडी फाइंड करूंगा <clears throat> और अगर मैं बीडी फाइंड करूंगा तो वो लोग क्या करेंगे भैया, बाइसेक्ट करेंगे एक दूसरे को। अच्छा, अब मैं पड़ गया पीछे किसके, एसी के। तो मैंने यहां पर एक वर्ड बोला सिर्फ कि भैया therefore coordinates of mid point of AC is equals to coordinates of midpoint of BD। ये बात हो गई भैया, एसी के जो मिड पॉइंट्स होंगे <coughs> एसी के जो मिड पॉइंट होंगे और जो बीडी के मिड पॉइंट्स होंगे वो बराबर होंगे, ठीक है, मिड पॉइंट्स, ठीक है। अब एसी का मिड पॉइंट निकालने के लिए आपको ये बात पता होनी चाहिए कि ये हो जाएगा आपके पास x1 y1 और ये हो जाएगा आपके पास x2 y2। और mid-point formula पता ही होगा कि अगर आपको x निकालना है, अगर आपको x निकालना है तो वो हो जाएगा x1 plus x2 upon two, और अगर आपको y निकालना है तो वो हो जाएगा y1 plus y2 upon two, वो हो जाएगा y1 plus y2 upon two. अगर आपको एसी के मिड पॉइंट निकालने हैं ना, तो अब आपके पास क्या हो जाएगा, minus one plus two upon two, minus one plus two upon two. और अगर आपको y2 निकालना है, है ना, y1 plus y2, देखो minus one plus two upon two और zero plus two upon two, क्या zero plus two upon two हो गया ये, ठीक है। और वो बराबर होगा, सुन लो समझ लो, किसके, इसके बीडी के डायगोनल्स के, किसके भैया, बीडी के डायगोनल्स के। तो बीडी के डायगोनल्स आपके पास क्या हो गया, x one y one x two y two, ठीक है। मतलब क्या हो जाएगा, मतलब हो जाएगा आपके पास three plus x upon two, और one plus y upon two, one plus y upon two. इतना बात क्लियर हो गया क्या? अगर इतनी बात क्लियर हो गई तो आगे बढ़े, ठीक है, चलो आगे बढ़ रहे हैं। तो ये तो हो जाएगा भैया कितना, वन बाई टू, और ये कितना हो जाएगा टू बाई टू मतलब वन। ओके, ये कितना हो जाएगा x plus three upon two, और ये हो जाएगा y plus one upon two. अब क्योंकि इनके डायगोनल्स तो सेम है यार, तो इसका जो x है वो x के बराबर हो जाएगा और इसका जो y है वो y के बराबर हो जाएगा। तो देयरफॉर आप यहां से क्या बोल सकते हो, आप यहां से x और y दोनों निकाल सकते हो। क्या, कैसे, वन बाई टू बराबर हो जाएगा x plus three upon two के, तो यहां से टू से टू कट गया, आपके पास x प्लस थ्री बराबर वन आ गया, मतलब कि x बराबर माइनस टू आ गया। x बराबर कितना आ गया आपके पास, माइनस टू आ गया। अच्छा, तो अब आप तो y भी निकाल सकते हो। y कैसे निकलेगा, यहां से वन बराबर है y plus one upon two के, तो y प्लस वन तो टू के बराबर हो जाएगा, तो y तो वन के बराबर हो जाएगा, हाँ या ना, ठीक है। तो अब आपके पास दोनों आ गया, अब आपके पास दोनों आ गया ना भैया, फोर्थ वर्टेक्स क्या आ गया, तो बस यहां पर लिखना है so so the coordinates of fourth vertex are क्या क्या हो गया, माइनस टू कॉमा वन। एक बार जल्दी से जल्दी से जल्दी से क्या कर लो भैया, जल्दी से एक बार नजर मार लो कि यही आ रहा है आपके पास कि नहीं आ रहा, क्योंकि मजेदार क्वेश्चन है, मजा आएगा, मजा आएगा, है ना। इसके बाद वाला देखें क्या हो गया, ये वाला क्वेश्चन, आगे बढ़ सकते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब आगे हमारे पास क्या है, अब आगे हमारे पास क्या है, आ जाओ थोड़ा जल्दी देखते हैं। क्वेश्चन फोर्थ बोल रहा है अगर पॉइंट्स आपके पास ए बी सी और डी, क्या बोल रहा है कि भैया ये तो वर्टाइसेस है पैरेललोग्राम के, जब हमने इनको ऑर्डर में लिया तो हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, हमें पी पॉइंट की वैल्यू निकालनी है, हमें पी की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। सेम टू सेम काम है कि नहीं है, अरे जल्दी बताओ, सेम टू सेम काम होगा कि नहीं होगा? हाँ सर सेम टू सेम होगा। तो अब आप जरा क्या करो, अब आप जरा क्या करो, अब आप पहले तो फिगर बनाओ, किसका, अरे वही पैरेललोग्राम का।
तो अब हमने किया इसको ए बी सी और डी। ए कितना है सिक्स कॉमा वन, बी कितना है एट कॉमा टू, सी कितना है नाइन कॉमा फोर और डी कितना है पी कॉमा थ्री। ठीक है, हमने इनको एक ऑर्डर में ले लिया। हमें पी की वैल्यू निकालनी है, हमें इस पी की वैल्यू निकालनी है। अब फिर से वही चीजें लिखूंगा, वही से फिर से वही काम करूंगा कि अगर ये एक पैरेललोग्राम है तो diagonals of parallelogram bisects each other, यही लिखूंगा, यही से लिखूंगा। क्या लिखूंगा कि हमें पता है since diagonals of a parallelogram bisects each other, therefore जो आपके पास coordinates of mid point of AC बराबर होगा coordinates of mid point of diagonal BD। तो बस ऐसे ही लिखना है। क्या लिखोगे? Coordinates of mid point of AC, देखो ना एसी कोऑर्डि एसी लाइन का, एसी डायगोनल का जो आपके पास मिड पॉइंट होगा वो बीडी डायगोनल के मिड पॉइंट के बराबर होगा। तो बस वही कर रहा हूं, coordinates of mid point of AC is equals to coordinate of mid point of BD। ठीक है, चलो तो अब आपके पास क्या हो जाएगा एसी के, है ना, ये हो जाएगा x1 y1 और ये हो जाएगा x2 y2। ठीक है, तो ये हो जाएगा नाइन और सिक्स को प्लस करना अपॉन टू और वन और फोर को प्लस करना अपॉन टू। तो अब आपके पास कितना आ जाएगा six plus nine upon two और ये हो जाएगा one plus four upon two बराबर। अब ऐसे ही सेम टू सेम काम आपको काय में करना है, ऐसे ही सेम टू सेम काम काय में करना है, इसमें करना है। तो ये हो जाएगा एक्स वन वाई वन और इसको आप बोल दो एक्स टू वाई टू, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये बराबर होंगे, इनके मिड पॉइंट्स आपके बराबर होंगे। तो आपको सिंपल सा लिखना है भैया eight plus P upon two और two plus three upon two.
है ना। आसान था? नहीं था, बिल्कुल आसान था। अब दोनों को बराबर कर दो भैया, इसका एक्स कोऑर्डिनेट इसके एक्स कोऑर्डिनेट के बराबर, इसका वाई कोऑर्डिनेट इसके वाई कोऑर्डिनेट के बराबर, तो आपके पास क्या हो जाएगा, देखो नौ और छह पंद्रह, फिफ्टीन बाई टू, ठीक है, और ये हो जाएगा फाइव बाई टू, ठीक है, ये हो जाएगा p plus eight upon two और ये हो जाएगा फाइव अपॉन टू। अब अगर आप देख पा रहे हो तो ये बिल्कुल बराबर है, देखो ना इसका वाई कोऑर्डिनेट और इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट दोनों बराबर आ रहे हैं। भैया जो एसी आपका एक डायगोनल है उसका जो वाई कोऑर्डिनेट है, एसी डायगोनल के मिड पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट, मैं मेरी बात सुनो, एसी डायगोनल के मिड पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट वो बराबर है बीडी डायगोनल के मिड पॉइंट के वाई कोऑर्डिनेट के, तो उस हिसाब से भैया एक्स कोऑर्डिनेट भी तो बराबर हो जाएंगे ना, एक्स कोऑर्डिनेट भी क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। देयरफॉर आप क्या लिख सकते हो कि 15 upon two is equals to p plus eight upon two, two से टू कट गया और यहां से p आ गया कितना आपके पास सेवन, क्योंकि 15 माइनस एट हो जाएगा आपके पास seven. Therefore the value of p is, है ना, क्या लिखोगे, hence the value of p is seven. क्या आसान क्वेश्चन था, कितना आसान क्वेश्चन था। एक बार जल्दी से मस्त वाला प्यारा वाला स्क्रीनशॉट ले लो। तो एक तरीके से हमारे पास ये क्वेश्चन भी हो गया। आगे बढ़ सकते हैं क्या? चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो बस आगे अब कुछ हमारे पास है ही नहीं, आगे अब कुछ है ही नहीं। तो बस यही काम है Magnet Brains का कि ऐसे ही आपको मिड पॉइंट थ्योरम तो समझाएगा समझाएगा, साथ ही साथ उसके ऊपर क्वेश्चंस भी करवाएगा। <laughs> अरे मजाक कर रहा हूं। यही काम है हमारे Magnet Brains का कि आपको क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन हम ऐसे ही प्रोवाइड करते रहेंगे किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। हमारे पास दो तरीके के कोर्सेज हैं, एक तो है इंग्लिश मीडियम और एक है हिंदी मीडियम। अगर आप लोग cbsE board से हैं तो आप लोगों के लिए तो Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल है, ये हमारा चैनल है, आपको दिख ही रहा होगा। भैया सब्सक्राइब कर लो, अभी तक सब्सक्राइब ही नहीं किया आप लोगों ने, ऐसा क्यों कर रहे हो? आप प्लेलिस्ट के ऑप्शन में जाएंगे ना तो यहां पर आपको सारे टीचर के, सारे क्लासेस के, सारे सब्जेक्ट के, सारे टॉपिक्स के भी, सब टॉपिक्स के वीडियोस एकदम अरेंज्ड फॉर्मेट में मिलेंगे। आप कम्युनिटी के ऑप्शन में जाएंगे तो यहां पर आपको मिल जाएगा Magnet Brains का अपडेट। आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो, Grab E-Notes के ऑप्शन में जाएंगे तो यहां से आप हमारे ई नोट्स अवेल कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करते रहिए, है ना, क्योंकि मजा आता है, फिर हमें भी बढ़िया तरीके से मोटिवेशन मिलता है कि हाँ यार बच्चों को पसंद आ रहा है, हम ऐसे ही और और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके आएंगे। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं भैया Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। E-Notes या ई बुक्स अगर अवेल करने तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। साथ ही साथ अगर आपका कोई दोस्त, भाई, यार या कोई भी रिश्तेदार अगर हिंदी मीडियम से बिलोंग करता है तो उसको आप बोल दो कि डरने की, घबराने की कोई भी बात नहीं है, क्योंकि Magnet Brains लेके आ गया है Magnet Brains Hindi medium channel, जहां पे आपको प्रोवाइड किया जाएगा क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक और दी जाएगी यहीं के जैसे ही क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में विद कवरेज। आ जाओ बताता हूं, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board. हमारे तो और कुछ भी कोर्सेज हैं, जैसे उसका नाम है भैया वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। तो आप लोग बढ़िया तरीके से देख सकते हैं। आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह एक ही चीज बोलूंगा दोस्त कि पढ़ाई करते रहें, वो बहुत ज्यादा जरूरी है। Bye bye.